Hello everyone, welcome to Nayra study. अब आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज के वीडियो लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं जो आपका सब्जेक्ट samajik adhyan हो जाता है, इसके अति लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे जो आज कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे और इससे पहले की वीडियोस में बहुविकल्पी टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू कर चुके हैं जो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर वहां पर चीज़ों को सीरियल वाइज देख सकते हैं, क्योंकि आपने प्लेलिस्ट नहीं देखा तो क्या देखा, क्योंकि जो भी चीज़ें आपको सीखनी है वो स्टार्टिंग से सीखनी है, कुछ भी स्किप नहीं करना है। और जब बिना स्किप किए हुए चीज़ों को आप सीखेंगे, समझेंगे, तभी आप अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएंगे। ठीक है, तो फ्रेंड्स चलते हैं आज के सीरीज का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन आपका हो जाता है, भारत में प्रथम रेल निर्माण कार्य कब कराया गया? तो अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। और किस गवर्नर ने विलय नीति का अनुसरण किया था? तो लॉर्ड डलहौजी ने। संसद के स्थायी सदन का नाम लिखिए तो राज्यसभा हो जाता है। प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो प्रयागराज इलाहाबाद हो जाता है, क्योंकि कभी-कभी प्रयागराज लिखा होता है, कभी-कभी इलाहाबाद लिखा होता है, या कभी इस तरह से जैसे प्रयागराज लिखा है और बाद में ब्रैकेट में इलाहाबाद लिखा है। ठीक है, कुछ भी आ जाए आपको पता है तो आप कर ले जाएंगे। निर्यात से आप क्या समझते हैं? दूसरे देशों को भेजने वाली वस्तुएं एवं सेवाओं को निर्यात कहते हैं, यानी चीज़ों को भेजना क्या है तो निर्यात है, और मंगवाना क्या है वो आयात हो जाता है। लेकिन कुछ लोगों की ये चीज़ जो है कभी क्लियर ही नहीं हो पाती कि निर्यात किसे कहते हैं, आयात किसे कहते हैं, और क्वेश्चन आ जाता है कि आयात किसे कहते हैं, तो उसमें क्या होता है, जब कंफ्यूजन ही है तो हो सकता है गलत भी हो जाए और तुक्के में हो सकता है चीज़ें सही भी हो जाएं। लेकिन हम आपको बताते हैं, जैसे निर्यात और भेजना, भा में एक ही मात्रा होता है ना, तो भेजना हो जाता है, निर्यात ऊपर रा लगा हुआ, तो इस तरीके से आप ट्रिक से समझ लें कि जिसमें भेजना है और ऊपर निर्यात है तो मतलब निर्यात मतलब भेजना हो जाता है, और मंगवाना यानी उसमें ऊपर कुछ भी नहीं लगा है और मंगवाने में भी है ना कुछ नहीं है तो ऊपर, और आयात में भी कोई ऊपर रा या इस तरह से कोई पाई मात्रा नहीं लगा है तो ये आपका आयात हो जाता है। तो ट्रिक्स ऐसी ही होती हैं, बस ये होता है उसको माइंड कर लिया जाता है। सबसे तेज चलने वाले यातायात के साधन का नाम लिखिए तो हवाई जहाज है। डच महल कहाँ है? डच महल केरल में है तथा इसका निर्माण पुर्तगालियों द्वारा पंद्रह सौ सत्तावन ईस्वी में किया गया। पुराना किला कहाँ है? पुराना किला दिल्ली में है। इसका निर्माण शेरशाह सूरी द्वारा पंद्रह सौ चालीस से चौवालीस ईस्वी में किया गया था। एक सौ उनतालीस नंबर का क्वेश्चन हो जाता है, अकबर का मकबरा कहाँ है? तो सिकंदरा उत्तर प्रदेश, निर्माणकर्ता जहांगीर 1613 ईस्वी। जहांगीर महल अकबर का किला कहाँ है? तो आगरा फोर्ट उत्तर प्रदेश, इलाहाबाद उत्तर प्रदेश और निर्माणकर्ता कौन है? तो अकबर है। शीश महल, खास महल, दीवाने खास कहाँ है? तो यहाँ सभी महल आगरा में है तथा इसका निर्माण शाहजहां ने किया था। भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के संबंध में आहूत होती है तो साधारण विधेयक के संबंध में होती है। भारत की जलवायु को क्या कहते हैं? उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु कहते हैं। भारत में सिंचाई के साधन का संक्षिप्त विवरण दीजिए तो कुआं व नलकूप हो जाता है, प्रतिशत सिंचित भाग, तालाब प्रतिशत सिंचित भाग, नहर चौबीस प्रतिशत, अन्य स्रोत ग्यारह प्रतिशत। ठीक है ना, अन्य स्रोत क्या हो जाते हैं? तो ग्यारह प्रतिशत हो जाते हैं। विश्व का सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र वाला देश कौन सा है? तो चीन इक्कीस प्रतिशत। नोट देखिए यहाँ पे देख लिए, भारत बीस पॉइंट दो प्रतिशत सिंचित क्षेत्र है। वर्तमान समय में सिंचाई के प्रमुख साधन बताएं तो कुआं, नहर व नलकूप सिंचाई के प्रमुख साधन हो जाते हैं, यह आपको बहुत अच्छे से पता है, है ना। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ईस्ट इंडिया कंपनी सोलह ईस्वी में एक सरकारी कंपनी थी। इस पर व्यापारी का नियंत्रण न होकर राजा का पूर्ण नियंत्रण था। फ्रांसीसियों का मुख्य उद्देश्य भारत में व्यापार कर पूंजी एकत्र कर मेडागास्कर में उपनिवेश स्थापित करना था। असीरगढ़ का युद्ध कब हुआ था? तो असीरगढ़ का युद्ध 1601 ईस्वी में अकबर द्वारा लड़ा गया अंतिम युद्ध था। प्लासी का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो प्लासी के युद्ध सत्रह यानी जो प्लासी का युद्ध है वो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में लॉर्ड क्लाइव ने सिराजुद्दौला को पराजित किया इस युद्ध में। बक्सर का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो बक्सर के युद्ध में सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में अंग्रेजों ने मीर कासिम शुजाउद्दौला एवं अहमद शाह की संयुक्त सेनाओं को पराजित किया। वांडीवाश का युद्ध कब और किसके बीच हुआ था? तो 1760 ईस्वी में दक्षिण भारत में हुए इस युद्ध में अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों को पराजित कर दिया था। मुगल काल की किन्हीं चार साहित्य कृतियों का उल्लेख कीजिए तो अकबरनामा, अबुल फजल और रामचरितमानस तो तुलसीदास और हुमायूं नामा तो गुलबदन बेगम और गंगा लहरी तो पंडित जगन्नाथ। ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसका रट्टा मार लीजिए। आप कहेंगे मैम रट्टा मारने के लिए कहती हैं, रट लेने के लिए कहती हैं, रोट लर्निंग तो सही नहीं होती है, लेकिन अब आप बड़े हैं और कुछ चीज़ें रटने यानी रटने से भी आती हैं तो रट लीजिए।
है ना। बीबी का मकबरा नामक स्थान एवं राज्य कहाँ है तथा इसके निर्माणकर्ता कौन है? तो यह मकबरा औरंगाबाद महाराष्ट्र में है तथा इसका निर्माणकर्ता औरंगजेब है, ठीक है, यानी था, है नहीं, खैर था मतलब यानी थे। यहाँ पे लिखा तो इसमें होता है कि कोई भी किसी भी शख्स का नाम ले तो था होता है ज़्यादातर, लेकिन आप अपनी लैंग्वेज में पढ़ें। कोई भी बड़े का नाम आता है, किसी का भी नाम आता है तो वो हमसे बड़े हैं तो इसलिए वो थे। आरामगढ़ की स्थापना किस शासक ने की थी? तो बाबर ने आगरा उत्तर प्रदेश में 1526 ईस्वी में इसकी स्थापना की थी। शालीमार बाग की स्थापना किसने की थी? तो शालीमार बाग की स्थापना श्रीनगर में जहांगीर ने की थी। शेरशाह का मकबरा कहाँ है? तो सासाराम बिहार। निर्माणकर्ता शेरशाह के पुत्र पंद्रह सौ उनतालीस से पैंतालीस ईस्वी में हो जाते हैं। भारत में पक्की सड़कों वाला राज्य कौन है? भारत में पक्की सड़कों वाला राज्य महाराष्ट्र है। भारत में सबसे बड़ा तथा सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग का नाम बताएं तो सबसे बड़ा राजमार्ग सात सबसे छोटा राजमार्ग सैतालीस ए हो जाता है। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्वेश्चन बनता ही बनता है। भारत में प्रमुख निर्यात कौन कौन से हैं? वेरी इंपॉर्टेंट, सूती वस्त्र, चाय, जूट आदि हो जाते हैं। भारत का सर्वाधिक व्यापार किस देश के साथ है? तो भारत का सर्वाधिक व्यापार संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ हो जाता है। डब्ल्यू टी ओ का पूरा नाम बताएं तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, विश्व व्यापार संगठन हो जाता है। कंगारुओं का देश किसे कहते हैं? तो कंगारुओं का देश ऑस्ट्रेलिया को कहते हैं। विश्व प्रसिद्ध पिरामिड कहाँ है? तो विश्व प्रसिद्ध पिरामिड मिस्र में है। दुनिया की छत किसे कहते हैं? तो दुनिया की छत तिब्बत के पठार को कहते हैं। यूरेशिया से आप क्या समझते हैं? तो एशिया महाद्वीप के पश्चिम में यूरोप महाद्वीप है। यूरोप तथा एशिया को मिलाकर यूरेशिया कहा जाता है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो माउंट एवरेस्ट हिमालय 8848 मीटर। कहीं कहीं आपको 8850 मीटर भी मिल जाएगा, क्योंकि क्या होता है टाइम के हिसाब से चीज़ें बढ़ती रहती हैं, है ना। तो जब अब उसको नापा गया तो 50, तो कहीं पे आपको 48 में मिल जाएगा, कहीं पे 50 भी मिल जाएगा। तो जैसा ऑप्शन हो उसके अकॉर्डिंग आप लिखिएगा। भारत में कुल क्षेत्रफल के कितने भाग पर कृषि की जाती है? 21% भाग में कृषि की जाती है। अभ्रक उत्पादन में भारत का विश्व में स्थान बताएं तो अभ्रक प्रथम राजस्थान में 21%। भारत में तांबा उत्पादन में प्रथम तीन राज्य कौन हैं? तो भारत में तांबा उत्पादन में प्रथम तीन राज्य मध्य प्रदेश, राजस्थान तथा झारखंड हो जाते हैं। जस्ता उत्पादन में प्रथम राज्य कौन है? तो राजस्थान। कोयला उत्पादन में भारत के प्रथम तीन राज्य क्रमशः बताएं तो झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा यानी ओडिशा।
सबसे प्रथम श्रेणी का कोयला किसे माना जाता है? तो एंथ्रेसाइट को माना जाता है। और भारत में बॉक्साइट का उत्पादन सबसे अधिक करने वाला राज्य बताएं तो उड़ीसा हो जाता है। स्वर्ण उत्पादन में प्रथम राज्य कौन है? तो स्वर्ण उत्पादन में पहला राज्य कर्नाटक अट्ठानवे प्रतिशत है, ठीक है। पेट्रोलियम उत्पादन करने वाले क्षेत्र कौन कौन से हैं? तो असोम डिगबोई, सुरमा घाटी, गुजरात खंबात, अंकलेश्वर, महाराष्ट्र मुंबई हाई हो जाता है। भारत में सबसे अधिक सड़कों वाला राज्य का नाम बताएं तो महाराष्ट्र। संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है? तो संसद का संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति बुलाता है। संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति द्वारा किन किन स्थितियों में बुलाया जा सकता है, स्पष्ट करें। जब कोई विधेयक एक सदन में पारित होने के बाद दूसरे सदन में जाए और यदि दूसरे सदन द्वारा विधेयक अस्वीकार किया गया हो, विधेयक पर किए जाने वाले संशोधनों के बारे में दोनों सदन अंतिम रूप से असहमत हो गए हों, दूसरे सदन को विधेयक प्राप्त होने की तारीख में उसके द्वारा विधेयक पारित किए बिना छह माह से अधिक बीत गए हों। संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है? तो लोकसभा अध्यक्ष द्वारा। क्या धन विधेयक के संबंध में लोकसभा का निर्णय अंतिम होता है? तो हाँ, बिल्कुल होता है, अंतिम ही होता है। क्या धन विधेयक के संबंध में संयुक्त अधिवेशन की व्यवस्था की जा सकती है? तो नहीं। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो जीवी मावलंकर हो जाते हैं। वर्तमान में भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? तो 25। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के पद की योग्यताएं लिखिए। तो वह भारत का नागरिक हो, सबसे पहले तो ये शर्त होती है कि उसको भारत का नागरिक होना चाहिए और उसकी आयु बासठ वर्ष से अधिक न हो। आयकर किसे कहते हैं? यह प्रत्यक्ष कर है जो व्यक्तियों की आय पर लगाया जाता है। यह सर्वप्रथम 1950 ईस्वी में लगाया गया था। व्यक्तिगत आय का कुछ भाग कर मुक्त रहता है। प्रत्यक्ष कर किसे कहते हैं, उदाहरण सहित बताइए। तो प्रत्यक्ष कर वह कर है जिसको वही व्यक्ति देता है जिस पर यह कर लगाया जाता है, जैसे आय कर, निगम कर, भूमि कर आदि हो जाते हैं। प्रवाल भित्ति किसे कहते हैं? पिछ यानी छिछले समुद्र में बहुत छोटा जीव मूंगा, जो प्रवाल होता है ना, प्रवाल के नाम से भी जाना जाता है, मूंगे के भी नाम से जाना जाता है, वो पाया जाता है। इसके मरने पर शरीर के अंश एक से ऊपर जमा होते रहते हैं और ये समुद्र तट के निकट दीवार सी बना लेते हैं, इसे प्रवाल भित्ति कहते हैं। इसका संबंध प्रशांत महासागर से है। विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति किस महासागर में स्थित है? तो विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति प्रशांत महासागर में है। मरे और डार्लिंग नदियां कहाँ बहती हैं? तो मरे व डार्लिंग नदियां ऑस्ट्रेलिया में बहती हैं। मेडागास्कर के पठार के बारे में आप क्या जानते हैं? तो मेडागास्कर द्वीप अफ्रीका के दक्षिण पूर्व हिंद महासागर में स्थित है। इस द्वीप में मध्यवर्ती भाग पठारी हैं।
जिसे मेडागास्कर पठार कहा जाता है। टेगा वन किसे कहते हैं? टेगा वन को सदाबहार वन भी कहा जाता है। इस वन के वृक्षों की पत्तियां नुकीली होती हैं। टुंड्रा वन किसे कहते हैं? तो टुंड्रा वन बर्फ से ढका रहता है। गर्मी में यहाँ मॉस तथा लाइकेन उगते हैं। फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? Mount K two Godwin Austen 8611 metre. Himalaya पर्वत दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत है। और भारत में संसार के दो साधनों के नाम लिखिए तो समाचार पत्र और दूरदर्शन हो जाते हैं। राज्यसभा तो लोकसभा के सदस्यों की आयु सीमा बताएं तो राज्यसभा के सदस्यों की आयु सीमा 30 वर्ष तथा इससे अधिक हो सकती है तथा लोकसभा के सदस्यों की आयु 25 वर्ष या इससे अधिक हो सकती है। ठीक है, संसद का कौन सा सदन स्थायी होता है जिसको भंग नहीं किया जा सकता? तो राज्यसभा। राज्यसभा धन विधेयक को कितने समय तक अपने पास रोक सकती है? तो राज्यसभा धन विधेयक को अधिकतम चौदह दिनों तक अपने पास रोक सकती है। त्रिशंकु लोकसभा से आप क्या समझते हैं? तो यदि सामान्य निर्वाचन में किसी भी दल को सरकार बनाने के लिए स्पष्ट बहुमत प्राप्त होता है तो उसे त्रिशंकु लोकसभा कहा जाता है। योजना आयोग के स्थान पर गठित नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है। मंत्रिपरिषद के बारे में बताएं तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति को उस, उसके कार्यों के संपादन व सलाह देने हेतु एक मंत्री परिषद होती है। मंत्रिपरिषद का प्रधान प्रधानमंत्री होता है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। मंत्रिमंडल का निर्माण कैसे होता है? तो प्रधानमंत्री तथा कैबिनेट मंत्री को मिलाकर मंत्रिमंडल का निर्माण होता है। राष्ट्रपति किसकी सलाह पर लोकसभा को भंग कर सकता है? तो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर लोकसभा को भंग कर सकता है। मंत्रिपरिषद का सदस्य बनने की शर्तें बताएं तो मंत्रिपरिषद का सदस्य बनने के लिए वैधानिक दृष्टि से यह आवश्यक है कि वह व्यक्ति संसद के किसी सदन का सदस्य हो। यदि व्यक्ति मंत्री बनते समय सदस्य नहीं हो तो उसे छह माह के अंदर संसद सदस्य बनना अनिवार्य है, नहीं तो उसे अपना पद छोड़ना होगा। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का होता है। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। मंत्री परिषद संसद के किस सदन के प्रति उत्तरदायी होती है? तो मंत्री परिषद संसद के सदन लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। अप्रत्यक्ष कर किसे कहते हैं? उदाहरण सहित बताइए। तो वह कर जिसका भार दूसरे व्यक्ति पर टाला जा सकता है। उदाहरण सीमा शुल्क, व्यापार कर, उत्पादन कर, मनोरंजन कर।
आयकर किसके द्वारा लगाया जा सकता है? तो आयकर केंद्र सरकार द्वारा लगाया जा सकता है। और अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण बताएं तो मनोरंजन कर, व्यापार कर, उत्पाद कर हो जाते हैं। मनोरंजन कर का उदाहरण क्या है? तो अप्रत्यक्ष कर हो जाता है। केंद्र सरकार के आय के स्रोत बताएं तो आय कर, निगम कर, संपत्ति कर, जायदाद कर, उपहार कर, सीमा कर आदि। भारत में उपराष्ट्रपति को कौन निर्वाचित करता है? तो भारत में उपराष्ट्रपति का निर्वाचन राज्यसभा तथा लोकसभा के सदस्य करते हैं। तो इस तरह से यहाँ तक आपका सेशन कंप्लीट होता है और अभी कुछ क्वेश्चंस और हैं उनको भी कंटिन्यू कर लेते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम लोग लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे। संसद के दो कार्य बताएं, संविधान में संशोधन का अधिकार, संघीय सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार ये हो जाता है। ठीक, लोकसभा अध्यक्ष का कार्य बताएं तो धन विधेयक को प्रमाणित करना, सदन की कार्यवाही का संचालन करना और सदन में अनुशासन बनाए रखना और लोकसभा की बैठकों की अध्यक्षता करना। वित्त विधेयक तथा साधारण विधेयक में अंतर बताएं तो वित्त विधेयक केवल लोकसभा में पारित किया जा सकता है, जबकि साधारण विधेयक संसद के किसी भी सदन में प्रस्तावित किया जा सकता है। उच्चतम न्यायालय अपने अपीलीय अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत किन तीन प्रकार के मुकदमे सुन सकता है? तो दीवानी के मुकदमे, फौजदारी के मुकदमे और राजस्व के मुकदमे ये सुन सकता है। विश्व का सबसे विशाल मरुस्थल कौन है? तो सहारा। ठीक, और अफ्रीका के उष्ण घास का मैदान कौन है? तो सवाना है। अफ्रीका में शीतोष्ण घास का मैदान कौन है? तो वेल्ड है। और विश्व में सबसे लंबी नदी कौन है? तो नील नदी, जो अफ्रीका महाद्वीप में है। विश्व में स्वर्ण नगर के विख्यात नगर कौन है? तो जोहान्सबर्ग हो जाता है। देखिए इस तरह के क्वेश्चंस कितने आए हुए हैं, तो आप लोगों के लिए आप ही समझ लीजिए कितने इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस हो जाते हैं। केंद्र सरकार के व्यय के स्रोत बताएं। आय मतलब आना और व्यय मतलब जाना, खर्च होना, है ना। तो प्रतिरक्षा सेवाएं, प्रशासनिक सेवाएं, कर वसूली, व्यय, ऋण सेवाएं आदि। राज्य सरकार के आय के स्रोत, आय मतलब पैसा आ रहा है, है ना, मिल रहा है, तो उसके स्रोत क्या हैं? भूमि कर, कृषि आय कर, राज्य उत्पादन कर, व्यापार कर, स्टाम्प शुल्क, वनों से आय, मनोरंजन कर, सिंचाई, सड़क, जल परिवहन। राज्य राज्य सरकार के व्यय के स्रोत बताएं। शिक्षा पर व्यय, कृषि पर व्यय, मत्स्य पालन, भूमि संरक्षण, पशुपालन, चिकित्सा, परिवार नियोजन आदि। प्रथम पंचवर्षीय योजना की कार्यावधि बताएं तो प्रथम पंचवर्षीय योजना की कार्यावधि एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से इकतीस मार्च उन्नीस सौ छप्पन। इंपॉर्टेंट एंड वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक, भारत में कौन सी पंचवर्षीय योजना एक वर्ष पूर्व समाप्त हो गई? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकते हैं, भाई पाँच वर्ष की होती है तो चार वर्ष में समाप्त हो गई या एक वर्ष पहले समाप्त हो गई, बात एक ही है। आंसर आपका पांचवी पंचवर्षीय योजना, ठीक। एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? तो एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट है। पंपास कहाँ का घास का मैदान है? तो दक्षिण अमेरिका। एशिया में विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश कौन है? एशिया में विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश चीन हो जाता है। विश्व में सबसे गहरी झील का नाम बताइए, बेकाल झील। एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन है? पामीर का पठार। और यूरोप को प्रायद्वीपों का महाद्वीप क्यों कहा जाता है? तो यू क्योंकि यूरोप के अधिकांश देश तीन ओर से सागरों द्वारा घिरे हैं। यूरोप के खेल का मैदान क्या है? तो स्विट्जरलैंड हो जाता है। यूरोप का भारत किसे कहते हैं? तो इटली को कहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका सेशन कंप्लीट होता है, प्लस आपके जो अति लघु उत्तरीय टाइप क्वेश्चन है वो भी कंप्लीट हो जाते हैं। आई होप आप लोगों को सेशन अच्छा लगा होगा। और फ्रेंड्स अगर सेशन अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि क्या होता है सब्सक्राइब करने से आपको अपडेट मिलती रहती है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.